Good morning class ten. बेटा आज मैं आपका ले रही हूँ गद्य खंड से सर्वेश्वर दयाल सक्सेना द्वारा रचित मानवीय करुणा की दिव्य चमक, राइट। आइए सबसे पहले हम जान लेते हैं सर्वेश्वर दयाल सक्सेना जी के बारे में। नई कविता के विख्यात कवि एवं उच्च कोटि के विद्वान सर्वेश्वर दयाल सक्सेना का जन्म उत्तर प्रदेश के बस्ती जिले में सन 1927 में हुआ। इन्होंने इग्लू संस्कृत उच्च विद्यालय बस्ती से हाई स्कूल की परीक्षा उत्तीर्ण की। उसके बाद से ये क्वींस कॉलेज वाराणसी में अध्ययन किया। सन उन्नीस सौ उनपचास में इन्होंने इलाहाबाद विश्वविद्यालय से एमए की परीक्षा उत्तीर्ण की। शिक्षा समाप्त करने के बाद इन्होंने ऑडिटर जनरल इलाहाबाद के कार्यालय से अपने कामकाजी जीवन की शुरुआत की। कार्यालय एवं विद्यालय की नौकरी के बाद इन्होंने आकाशवाणी में एक सहायक प्रोड्यूसर के रूप में कार्य किया। सन 1965 में इन्होंने दिनमान साप्ताहिक पत्रिका के प्रमुख उप संपादक के पद पर भी कार्य किया। इन्होंने बच्चों की प्रसिद्ध एवं लोकप्रिय मासिक पत्रिका पराग का सफलतापूर्वक संपादन किया। सन उन्नीस सौ चौरासी में इन्होंने इस संसार से सदा के लिए हमसे नाता तोड़ दिया। तो ये था सर्वेश्वर दयाल सक्सेना जी का जीवन परिचय। आइए अब इनकी कुछ प्रमुख रचनाओं के बारे में जान लेते हैं। इनका काव्य संग्रह काठ की घाटियाँ, बांस का पुल, गर्म हवाएं, एक सूनी नाव, आनाव नदी, जंगल का दर्द, खुटियों पर टंगे लोग, उपन्यास पागल कुत्तों का मसीहा, सोया हुआ जल, कहानी लड़ाई, नाटक बकरी। ठीक है, तो ये था इनका काव्य संग्रह। अब इनकी साहित्यिक विशेषताओं के बारे में अगर बात करें तो दयाल सक्सेना एक प्रतिभाशाली व्यक्ति थे। उन्होंने लोगों से लेकर बच्चों तक सबके बारे में अपनी रचनाओं के बारे में अपनी रचनाओं में इनका वर्णन किया है। इन्होंने मध्यम वर्ग को अपनी रचनाओं का आधार बनाया। मध्यम वर्गीय जीवन की महत्व आकांक्षाएं, अपने संघर्ष, शोषण, हताशा और कठिन जीवन का चित्रण उनकी रचनाओं में मिलता है। उन्होंने अपने समय के समाज को बड़ी गहराई से देखा तथा उसे बड़े ही कलात्मक ढंग से अपनी रचनाओं में उभारा है। उन्होंने भारतीय गांवों एवं वहां की परंपराओं का बहुत ही आकर्षण एवं सजीव रूप में वर्णन किया है। तो आइए क्लास टेन आज उन्हीं के द्वारा हम पढ़ेंगे चैप्टर मानवीय करुणा की दिव्य चमक। मानवीय करुणा की दिव्य चमक जो कि बेटा एक संस्मरण है। इस संस्मरण के माध्यम से दयाल सक्सेना ने यूरोप के बेल्जियम रैम्स चैम्पल शहर में जन्मे कामिल बुल्के के व्यक्तित्व के बारे में बताया है। मतलब आ, सक्सेना जी ने हमें कामिल बुल्के के जीवन की विशेषताओं के बारे में बताया है। लेखक का फादर बुल्के से एक क्या था, आंतरिक प्रेम था। वो आत्मा से जुड़े हुए थे, आंतरिक रूप से उनसे जुड़े हुए थे। फादर बुल्के ने हिंदी भाषा से बहुत प्रेम किया, अथाह प्रेम किया उन्होंने, और इसीलिए वे भारत को अपनी कर्म भूमि मानते थे, राइट। आगे इनके बारे में पढ़ते हैं। बेल्जियम में जन्म होने के बावजूद भी फादर बुल्के अपने आप को भारतीय कहते हैं। मतलब जन्म उनका कहाँ हुआ था? बेल्जियम में हुआ था, लेकिन वो अपने आप को कहाँ का मानते थे? भारत भारत का मानते थे, भारतीय मानते थे। उनकी जन्मभूमि रैम्स चैम्पल एक संतों की नगरी कहलाई जाती है, संतों की भूमि कहलाई जाती है, परंतु उन्होंने भारत को ही अपनी कर्म भूमि बनाया। उन्होंने भारत को ही क्या बनाया? अपनी कर्म भूमि बनाया। लेखक का मानना है कि जब तक राम कथा है तब तक फादर बुल्के को याद किया जाएगा, राइट। तो इसमें सर्वेश्वर दयाल सक्सेना ने हमें किसके बारे में बताया है? फादर बुल्के के जीवन के बारे में, ठीक है। फादर बुल जो फादर बुल्के थे उनका जन्म कहाँ हुआ था बेटा? बेल्जियम में हुआ था, राइट। कहाँ हुआ था? बेल्जियम में उनका जन्म हुआ था। यूरोप के बेल्जियम रैम्स चैम्पल शहर में उनका जन्म हुआ था, लेकिन वो कर्मभूमि किसको मानते थे? भारत को मानते थे, ठीक है। तो किस तरीके से वो भारत आए, किस तरीके से उनके मन में भारत के लिए प्रेम उमड़ा, ठीक है, क्या-क्या उन्होंने भारत में आके कार्य किए, ये सब हमने इस चैप्टर में पढ़ना है। इस संस्मरण के शुरुआत में लेखक हमें बता रहे हैं कि फादर बुल्के की मृत्यु का कारण एक जहरीला फोड़ा था। लेखक यह समझ नहीं पा रहा है कि उसके हृदय में, कि जिसके हृदय में केवल प्रेम ही प्रेम है, मिठास ही मिठास है, उसके अंदर कैसे जहर आ सकता है, कहाँ से जहर आ सकता है। ईश्वर में विश्वास रखने वाले, आस्था रखने वाले के जीवन के अंतिम दिनों में इस तरह की यातना क्यों मिली। मतलब लेखक को दुख हो रहा है कि जिस व्यक्ति के अंदर, किस व्यक्ति के अंदर, फादर बुल्के के अंदर इतनी लोगों के लिए इतना प्यार था, इतनी मिठास थी, उस व्यक्ति के अंदर कैसे जहरीला पदार्थ आ सकता है। क्योंकि जो फादर बुल्के था, फादर बुल्के थे, वो <clears throat> उन्हें क्या हो गया था, उनके जीवन के अंतिम दिनों में उन्हें कुछ आ, उनके शरीर के अंदर एक जहरीला फोड़ा हो गया था, ठीक है, जिसे आप एक कैंसर भी कह सकते हैं। तो लेखक को बड़ा बड़ा दुख हो रहा था कि आ, कैसे आ, उनके अंदर ऐसा जहर आ सकता है। आगे बढ़ते हैं। लेखक कहते हैं कि उनके सामने जब वो फादर बुल्के को याद करते हैं तो उनके सामने फादर बुल्के की छवि आ जाती है। तो यहाँ पर हम उनके व्यक्तित्व के बारे में, उनकी रूपरेखा के बारे में बात करते हैं। तो फादर बुल्के का व्यक्तित्व कैसा था? फादर बुल्के गो, गोरे रंग के थे, सफ़ेद छाई डालती हुई उनकी भूरे रंग की दाढ़ी थी और नीली नीली गोल गोल उनकी आंखें थी और वे एक मिलनसार व्यक्ति थे, हेल्पर व्यक्ति थे। फादर को याद करना लेखक को दर्द व उदासी से भरे शांत संगीत सुनने की तरह लगता था। लेखक कहते हैं कि जब मैं फादर बुल्के को याद करता हूँ तो मुझे दर्द से भरे शांत संगीत सुनने की तरह लगता था। उनमें इतनी ममता और इतनी अप, इतना अपनापन था कि उसकी कोई सीमा नहीं थी। फादर बुल्के मतलब निस्वार्थी लोगों की हेल्प करते थे। उनके अंदर दूसरों के लिए इतना प्यार था ना वो अपना आ, किसी के लिए ना तो उनके अंदर अपनापन था और ना ही पराया। वो सभी व्यक्तियों को क्या करते थे, एक समान से देखते थे और एक समान से ही वो सबसे प्रेम करते थे। इसलिए लेखक से उनका क्या था, जुड़ाव था। अब लेखक की मुलाकात फादर बुल्के से कैसे हुई? फादर बुल्के और लेखक की मुलाकात परिमल पत्रिका के माध्यम से हुई थी। वे जटिल एवं गंभीर विषयों पर बहस करते हुए निसंचोक, निसंकोच, बेबाक सही सलाह दिया करते थे। लेखक के घर वे सभी उत्सवों तथा त्योहारों में आया करते थे और लेखक हमें बताते हैं कि जब वो उनके घर आते थे तो वो उनके घर में एक बड़े भाई के समान उनके आगे खड़े हो जाते हैं, राइट। जैसे एक चीड़ का पेड़ होता है ना, चीड़ का पेड़ कैसा होता है, लंबा होता है, है ना। तो <clears throat> उसी तरीके से लेखक ये कहते हैं कि जो फादर बुल्के थे वो मेरे घर में जब कोई भी त्यौहार होता था, कोई उत्सव होता था, कोई शादी होती थी, कोई पार्टी होती थी, तो उनका मेरे घर आना और सारी जिम्मेदारियों को एक अच्छे से निभाना, और मुझे ऐसा लगता है कि जैसे वो मेरे सामने क्या होते हैं, मेरे एक बड़े भाई की तरह खड़े रहते हैं। उनकी निकटता देवदार वृक्ष के समान विशाल, सघन एवं शीतलता प्रदान करने वाला था। जैसे देवदार के पेड़ होते हैं, आप गांव गए होंगे तो देवदार के पेड़ देखे होंगे, तो देवदार के पेड़ जो होते हैं वो छायादार होते हैं और इसलिए उन्होंने क्या कहा है, फादर बुल्के को देवदार का पेड़ कहा है और कि वो मेरे घर आते थे और सभी को क्या देते थे, शीतलता प्रदान करते। लेखक फादर बुल्के से अपने परिचय के संबंध बताता है, किस तरीके से उनका संबंध हुआ कि <clears throat> उनसे मेरा परिचय उस समय हुआ जब वे इलाहाबाद की सड़कों पर साइकिल चलाकर आते जाते <clears throat> थे। उन्हें कभी क्रोध नहीं आता था, उन्हें कभी गुस्सा नहीं आता था, परंतु वे कभी-कभी क्या हो जाते थे, फ्रस्ट्रेट हो जाते थे, चिड़चिड़े से हो जाते थे। उनके निकट रहने वाले सदा उन्हें प्रेम और ममता से भरा हुआ पाते थे। लेखक के मन में एक प्रश्न उठता है कि वे एक इंजीनियर थे, फादर बुल्के क्या थे, एक इंजीनियर थे, फिर भी वे एक सन्यासी क्यों बन गए? फादर बुल्के जब रैम्स टेम्पल में पढ़ाई करते थे तो उन्होंने इंजीनियर की फर्स्ट और सेकंड थ्री इयर्स होते हैं तो सेकंड टू इयर्स की ही पढ़ाई करी और थर्ड ईयर्स में वो इंडिया आ गए। तो लेखक के मन में प्रश्न उठता है कि वो एक इंजीनियर थे, फिर क्यों सन्यासी बन गए? उनका अपना भरपूर परिवार था, दो भाई, एक बहन तथा माता-पिता, परंतु किसी और से उन्हें कोई लगाव नहीं था। उनकी नज़र में उनकी जन्मभूमि रैम्स चैम्पल अत्यधिक सुंदर है। कई बार उन्हें अप, <laughs> अपनी माँ की याद भी आ जाती है। संन्यास लेते समय उन्होंने भारत जाने की शर्त रखी। अब क्या हुआ, <clears throat> अक्सर वो माँ को याद करते थे। उनकी माँ की चिट्ठियाँ अक्सर उनके पास आया करती थी। अपने मित्र डॉक्टर रघुवंश को वह उन चिट्ठियों को दिखाते थे। पिता और भाइयों के लिए बहुत लगाव मन में था, नहीं था। पिता व्यवसायी थे उनके, मतलब बिजनेसमैन थे। एक भाई वहीं पादरी हो गया था, एक भाई काम करता है। उसका परिवार है, बहन सख्त और जिद्दी थी, परंतु देर से उसने शादी की। फादर को कई बार उसकी शादी की चिंता व्यक्त कर उन दिनों देखा गया। मतलब उनकी जो बहन थी, अपनी बहन के बारे में बता रहे हैं कि वो बहुत जिद्दी थी, उसकी शादी नहीं हो रही थी और आ, उसकी चिंता उन्हें बहुत थी। भारत में बस जाने के बाद दो या तीन बार अपने परिवार से मिलने भारत से बेल्जियम गए थे। जब वो इंडिया आ गए थे, कौन? फादर बुल्के। जब इंडिया आ गए थे उसके दो या तीन बार ही वो बेल्जियम अपने परिवार से मिलने गए। लेकिन मैं तो संन्यासी हूँ, आप सब छोड़कर क्यों चले आए? लेखक उनसे कहते हैं कि आप तो संन्यासी हैं, है ना, लेकिन आप सब कुछ छोड़कर क्यों चले आए? प्रभु की इच्छा थी। वह बालकों की सी सरलता से मुस्कुराकर कहते, माँ ने बचपन में ही घोषित कर दिया था कि लड़का हाथ से गया। और सचमुच इंजीनियरिंग के अंतिम वर्षों की पढ़ाई छोड़कर फादर बुल्के संन्यासी होने जब धर्मगुरु के पास गए और कहा मैं संन्यास लेना चाहता हूँ, तो एक शर्त रखी। संन्यास लेते समय संन्यास चाहने वाला एक शर्त रख सकता है कि मैं भारत जाऊंगा। मतलब जो भी कोई व्यक्ति संन्यास लेता है तो उसके सामने शर्तें रखी जाती है और और जो संन्यास लेता है उसके एक शर्त को पूरा किया जाता है, चाहे वो कोई भी हो। तो उन्होंने अपनी इंजीनियरिंग की पढ़ाई छोड़ी और संन्यास लेने का जब डिसीजन लिया तो उन्होंने अपनी शर्त में रखा कि मैं भारत जाना चाहता हूँ, तो उनकी शर्त को मान लिया गया। भारत जाने की बात क्यों उठी नहीं जानता, बस मन में ही था। लेखक उनसे पूछता है कि आपके मन में क्यों उठी? ले आप तो जन्मे बेल्जियम में थे, वहाँ आपने पढ़ाई करी, वहाँ आप पले बड़े, फिर भारत आने की इच्छा कैसे जगी? तो वो कहता है कि मुझे नहीं पता, मेरे मन में अपने आप ही ये इच्छा जगी कि मुझे भारत जाना है। जब फादर बुल्के ने कहा कि मैं भारत जाना चाहता हूँ तो उनकी शर्त मान ली गई और वह भारत आ गए। पहले जय <clears throat> जी सेंट संघ में दो साल पादरियों के बीच धर्माचार की पढ़ाई की, फिर नौ दस वर्ष <clears throat> दार्जिलिंग में पढ़ते रहे, कोलकाता में बीए किया और फिर इलाहाबाद से एमए। उन दिनों डॉक्टर धीरेन्द्र वर्मा हिंदी विभाग के अध्यक्ष थे। शोध प्रबंध प्रयाग विश्वविद्यालय के हिंदी विभाग में रहकर 1950 में पूरा किया। रामकथा उत्पत्ति और विकास परिमल में उसके अध्याय पढ़े गए थे। फादर ने प्रसिद्ध नाटक ब्लू ब्लड का रूपांतर भी किया है नील पंछी के नाम से। बाद में वह सेंट जेवियर्स कॉलेज रांची में हिंदी तथा संस्कृत विभाग के विभाग अध्यक्ष हो गए और यहीं उन्होंने अपना प्रसिद्ध अंग्रेजी हिंदी कोश तैयार किया और बाइबिल का अनुवाद भी किया और वहीं बीमार पड़े। पटना आए, दिल्ली आए और चले गए। 47 इयर्स में देश में रहकर और 73 वर्ष की ज़िंदगी जीकर। फादर बुल्के संकल्प से संन्यासी थे, ठीक है। कभी कभी लगता है कि मन से संन्यासी नहीं थे, रिश्ता बनाते थे तो तोड़ते नहीं थे। मतलब कहने के लिए तो वो संन्यासी थे, लेकिन जो उनका व्यवहार था वो संन्यासी जैसा नहीं था, क्योंकि सबके साथ क्या रखते थे, लगाव रखते थे, अपना जैसा मानते थे। दसिया साल बाद मिलने के बाद भी उसकी आ, उसको नहीं भूलते थे। अगर वो किसी से एक बार मिल जाते थे, परिचय हो जाता था, तो सौ साल दस साल के बाद भी अगर उनसे वो व्यक्ति मिलता था तो उसे नहीं भूलते थे। वह जब भी दिल्ली आते ज़रूर मिलते, रोज खोज कर समय निकाल कर गर्मी सर्दी बरसात झेल कर मिलते, चाहे दो मिनट के लिए ही सही। लेखक कहते हैं कि जब भी वो दिल्ली आया करते थे, चाहे उनके पास समय नहीं होता था, दो मिनट का ही समय हो, लेकिन वो मुझसे मिलने ज़रूर आते थे। यह कौन <clears throat> यह कौन संन्यास संन्यासी करता है, ऐसा कौन संन्यासी करता है? जो संन्यासी होते हैं उन्हें कोई लगाव नहीं होता किसी से, है ना। किसी के दर्द में वो दुखी नहीं होते, किसी की खुशी में वो खुशी नहीं होते, वो सिर्फ अपने आप से मतलब रखते हैं। लेकिन फादर बुल्के के साथ ऐसा कुछ भी नहीं था। उनकी चिंता हिंदी को राष्ट्रीय भाषा के रूप में देखने की चिंता थी। हर मंच में उनकी इस तकलीफ को देखा गया। इसके लिए उन्होंने बहुत तर्क दिए। बस इसी एक सवाल पर उन्हें झुलझुलाते देखा कि हिंदी वालों द्वारा ही हिंदी की उपेक्षा पर दुख करते उन्हें पाया गया। मतलब वो भारत के नहीं थे, लेकिन भारत में आ, हम हिंदी भारत की राष्ट्रीय भाषा बने, इसके लिए उन्होंने बहुत सारे तर्क दिए, उसके लिए उन्होंने कार्य भी किया, आंदोलन भी किए, लेकिन उन्हें इस बात का दुख होता था कि जो भारत में रहने वाले हैं वही हिंदी का विरोध करते हैं, वही इस बात का विरोध कर रहे हैं कि हिंदी जो है वो राष्ट्रभाषा नहीं बननी चाहिए। इस बात से भी वो दुखी होते थे। घर परिवार के बारे में, निजी दुख तकलीफ के बारे में पूछना उनका स्वभाव था और बड़े से बड़े मुख से आ, किसी को दिलासा देते हुए उनका क्या लगता था, जादू लगता था कि अगर वो किसी को दिलासा दे दे रहे हैं ना कि सच में आ, सब कुछ सही हो जाएगा, तो ऐसा लगता था कि जैसे इंसान की आ, क्या दूर हो चुकी है, परेशानी ही दूर हो चुकी है। मतलब निजी दुख तकलीफ के बारे में वो सबसे पूछते थे, उनका स्वभाव था ऐसा। और जैसे ही वो कहते थे कि सब कुछ सही हो जाएगा, दो शब्द सुनना एक ऐसी रोशनी से भर देता था जो किसी गहरी तपस्या में जन्मती है। हर मौत दिखाती है जीवन की नहीं राह। मुझे अपनी पत्नी और पुत्र की मृत्यु याद आ रही है और फादर के शब्दों से झरती विरल शांति भी। मतलब फादर बुल्के का स्वभाव इतना शांत था, इतना मिलनसार था, एक बार किसी व्यक्ति से जो जुड़ जाते थे तो उसे भूलते नहीं थे। लोगों के साथ एक अपने तत्व, अपने अपनापन लेकर वो जाते थे और लोगों को अपना बना लेते थे। लेखक दुख प्रकट करते हुए कहता है कि मुझे बहुत कष्ट है, बहुत तकलीफ़ है कि फादर कामिल बुल्के बीमारी की स्थिति में दिल्ली आए और उसे इस बात की जानकारी भी नहीं हुई। ताबूत में ही लेखक उनका दर्शन किया। 18 अगस्त 1982 की सुबह 10 बजे के समय उनका निधन हो गया। लेखक को कहीं ना कहीं उनके दिल में ये बात रह गई कि वो दिल्ली आए और अंतिम समय में मैं उनसे नहीं मिल पाया। दिल्ली के कश्मीरी गेट के निकलसन कबराहा में उसी दिन साहित्यकारों, अध्यापकों एवं विज्ञान शिक्षकों की उपस्थिति में रांची के फादर पास्कल तोयाना के द्वारा मसीही विधि के साथ अंतिम संस्कार किया गया। श्रद्धांजलि अर्पित करते हुए फादर पास्कल ने बुल्के के बारे में कहा, फादर बुल्के धरती में जा रहे हैं। इस धरती से ऐसे रत्न पैदा हो, सभी ने उनके अनुकरणीय जीवन को नमन किया। लेखक कहता है कि शायद इस संन्यासी ने कभी सोचा होगा कि उनकी मृत्यु पर कोई रोएगा भी, परंतु उस समय उपस्थित विशाल जनसमूह रो रहा था। मतलब लेखक को ये विश्वास नहीं था कि ना ही लेखक को था ना फादर बुल्के को था कि जब उनकी मृत्यु होगी तो इतने सारे लोग इकट्ठा हो पाएंगे, इतने सारे लोग शोक व्यक्त करेंगे। तो इतनी, इतना सैलाब उमड़ा था उनकी मृत्यु पर और सब लोग वहाँ पर क्या कर रहे थे, फादर बुल्के के लिए रो रहे थे। क्यों रो रहे थे? क्योंकि फादर बुल्का का, फादर बुल्के का व्यक्तित्व ही इतना अच्छा था, उनका नेचर इतना अच्छा था कि लोगों से मिलनसार, जो व्यक्ति मिलनसार होता है, दूसरों की मदद करता है, हमेशा दूसरों के लिए खड़े रहता है, उस व्यक्ति को कौन अच्छा नहीं मानता, उस व्यक्ति को कौन याद नहीं करता। तो ऐसे ही थे आपके फादर बुल्के, जो कि भारत को अपनी कर्मभूमि मानते थे। यहीं आके उन्होंने धर्मों की शिक्षा प्राप्त करी, यहीं आके उन्होंने कोलकाता से बीए किया, इलाहाबाद से एमए किया। उसके बाद से कहने के लिए वो एक सन्यासी थे, लेकिन जिस तरीके से उनका व्यवहार था, लोगों से जुड़ाव था, लगाव था, लोगों की परेशानी को अपनी परेशानी समझते थे, उस आधार पर हम उन्हें सन्यासी भी नहीं कह सकते हैं, राइट। तो ये था आपका मानवीय करुणा की दिव्य चमक। इसीलिए ही इस लेसन का नाम रखा गया है मानवीय करुणा की दिव्य चमक, जो कि किसके अंदर थी? फादर बुल्के के अंदर। करुणा, करुणा का अर्थ होता है अर्थ, राइट। तो जिस व्यक्ति के अंदर करुणा होती है, दूसरों के लिए दर्द होता है, वही दूसरों की परेशानियों को समझ सकता है, जैसा कि फादर बुल्के थे।